हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि सभी बहुत अच्छे हो गए। तो आज हम बात करने वाले हैं जो हमारी हमने पिछली क्लास ली थी, जिसमें कि हमने अनेक शब्दों में एक शब्द जिसके बारे में कुछ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थे उनके बारे में बात किए थे। तो आज इसकी ये पार्ट टू की बात करने वाले हैं, जिसमें आपको अनेक शब्दों से एक शब्द जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर जितने भी कॉम्पिटिशन एग्जाम हुए हैं, स्पेशली पेट का एग्जाम जितने भी हुए हैं, उन सभी में इन सभी से क्वेश्चन जरूर आए हैं। तो आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में एक चीज़ और मेंशन कीजिएगा कि आपको किन किन टॉपिक पर किस टाइप से क्लास चाहिए, वो चीज़ें भी बताइएगा। तो आज हम फिर से पार्ट टू में स्टार्ट करने वाले हैं अनेक शब्दों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट एक शब्द। तो सबसे पहले बात करते हैं जो सरलता से बोध समझने योग्य हो, यानी ऐसी कोई भी चीज़ जिसे सरलता से समझा जा सके उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है सुबोध। इसे सरलता से समझने योग्य चीज़ को बोला जाता है सुबोध। जो सर्वशक्ति संपन्न है, जिसमें हर प्रकार की शक्ति है, उसे बोला जाता है सर्वशक्तिमान, यानी जो सर्वशक्ति संपन्न है उसे बोला जाता है सर्वशक्तिमान। उसके बाद है जो स्मरण करने योग्य हो, ऐसा व्यक्ति जो ये स्मरण करने योग्य हो या ऐसी कोई भी चीज, तो उसको बोला जाता है स्मरणीय। उसके बाद है जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का हो, उसे क्या बोला जाता है? उससे बोला जाता है स्त्रैण। जो स्त्री के वशीभूत हो या उसके स्वभाव की तरह ही हो तो उसे बोला जाता है स्त्रैण। उसके बाद है जो स्वयं ही सिद्ध ठीक हो, यानी ऐसी कोई भी चीज जो स्वयं से सिद्ध की गई हो उसे बोला जाता है स्वयं सिद्धि, यानी ऐसी चीज जिसे स्वयं से सिद्ध किया गया है। जो दूसरों की हत्या करता है, जो व्यक्ति दूसरों की हत्या करता है उसे बोला जाता है हत्यारा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, गुण दोषों का विवेचन करने वाला। जो गुण दोषों का विवेचन करता है उसे क्या बोला जाएगा? तो उसे बोला जाएगा आलोचक, जो गुण दोषों का विवेचन करता हो। उसके बाद है गणित शास्त्र के जानकार। गणित शास्त्र के जानकार को क्या कहा जाता है? गणितज्ञ। जिसे गणित शास्त्र का ज्ञान हो उसे बोला जाता है गणितज्ञ। उसके बाद है गंगा का पुत्र। गंगा का पुत्र किसको बोला जाता है? गांगेय। गंगा के पुत्र को क्या बोला जाता है? गांगेय। खाने से बचा हुआ जूठा भोजन, खाने से बचा हुआ जो जूठा भोजन होता है उसे क्या बोला जाता है? तो उसे बोला जाता है उच्छिष्ट, यानी कि जो खाने से बचा हुआ जूठा भोजन है उसे बोला जाता है उच्छिष्ट। उसके बाद है खाने योग्य पदार्थ, ऐसा पदार्थ जो खाने योग्य हो उसे बोला जाता है खाद्य पदार्थ। उसके बाद है खाने की इच्छा, खाने की इच्छा को क्या बोला जाता है? बुभुक्षा, यानी इसे खाने की इच्छा है उसे बोला जाता है बुभुक्षा। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं खून से रंगा हुआ, जो चीज खून से रंगी हुई है उसे क्या बोला जाएगा? रक्त रंजित। खून से रंगा हुआ क्या बोला जाएगा? रक्त रंजित। खेलने का मैदान, खेलने के मैदान को क्या बोला जाता है? क्रीड़ा स्थल। उसके बाद है ग्राम में रहने वाला या गांव में रहने वाला ग्रामीण।
उसके बाद है गोद लिया हुआ पुत्र, जो कि लास्ट क्लास में भी बताया था, दत्तक पुत्र। उसके बाद है गोपों का घेरा बांधकर नाचने की क्रिया। गोपों का घेरा बांधकर यानी गोपियां चारों तरफ घेरा बांधकर यानी एक साथ में जो डांस करते हैं उसको क्या बोला जाता है? रास। उसके बाद है गुरु के समीप रहने वाला विद्यार्थी, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो कि पेट के एग्जाम में भी दो तीन बार समथिंग रिवाइज किया जा चुका है। तो गुरु के समीप रहने वाले विद्यार्थी को बोला जाता है अंतेवासी, यानी जो गुरु के समीप रहता है विद्यार्थी उसे बोला जाता है अंतेवासी। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यानी कि घर बसाकर रहने वाला या गृह बसाकर रहने वाला, यानी जिसे गृह बसाकर रहने वाला बोल सकते हैं या घर बसाकर रहने वाले को क्या बोला जाता है? गृहस्थ। गगन या आकाश को चूमने वाला, यानी ऐसी कोई सी चीज जो गगन या आकाश को चूम सकती है उसे क्या बोला जाता है? यानी बहुत ही ऊंची ऊंची इमारत है तो उसे बोला जाता है गगन चुंबी, यानी गगन या आकाश को चूमने वाली चीज है। घास छीलने वाला, जो घास छीलता है उसे क्या बोला जाता है? घसियारा। उसके बाद है घूस लेने वाला या रिश्वत लेने वाला, दोनों में से कुछ भी आ सकता है, घूस लेने वाला या रिश्वत लेने वाला, घूसखोर या रिश्वतखोर। उसके बाद है घुलने योग्य पदार्थ, जो पदार्थ घुल जाए उसे बोला जाता है घुलनशील, घुलने योग्य पदार्थ घुलनशील कहलाता है। घृणा करने योग्य, ऐसा व्यक्ति जो घृणा करने योग्य उसे क्या बोला जाएगा? घृणास्पद। ऐसा व्यक्ति जो घृणा करने योग्य हो उसे बोला जाता है घृणास्पद। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं, घूम फिरकर सौदा बेचने वाला, यानी घूम फिरकर जो सौदा बेचते हैं, जो जगह जगह गलियों में आवाज लगाते हैं उन्हें बोला जाता है फेरी वाला। घूम फिरकर सौदा बेचने वाले व्यक्ति को बोला जाता है फेरी वाला। उसके बाद है चार वेदों को जानने वाला, जिसे चारों वेदों का ज्ञान हो उसे बोला जाता है चतुर्वेदी, उसे चारों वेदों का ज्ञान है। चार राहों वाला, ऐसी जगह जिसके चार रास्ते हो रहे हैं उसे बोला जाता है चौराहा। उसके बाद है चेतन स्वरूप की माया, चेतन स्वरूप की माया का जो एक शब्द है वो बोला जाता है चिदिल्लास। उसके बाद है च्विदिल्लास, यानी कि जो चेतन स्वरूप की माया को बोला जाता है च्विदिल्लास। उसके बाद है चूहे फंसाने का पिंजड़ा, उसे बोला जाता है चूहादानी, चूहे फंसाने के पिंजड़े को बोला जाता है चूहादानी। उसके बाद है चौथे दिन आने वाला ज्वर, हर चौथे दिन आने वाले ज्वर को बोला जाता है चौथिया। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, चारों ओर की सीमा, चारों ओर की सीमा को बोला जाता है चौदही। उसके बाद है चारों ओर जल से घिरा हुआ भूभाग, ऐसा भाग जो चारों तरफ से जल से घिरा हुआ है उसे बोला जाता है टापू। चारों ओर से जल से घिरा हुआ भूभाग जिसे कि टापू बोला जाता है। चोरी छिपे चुंगी शुल्क आदि दिए बिना माल लाकर बेचने वाला, यानी चुपचाप अपनी गाड़ी को निकाल ले जाने वाला तस्कर। तस्करी करने वाले लोग जो कि चोरी छुपे अपनी गाड़ियों को, अपने मालों को इधर से उधर ले जाते हैं उन्हें बोला जाता है तस्करी करने वाले या फिर तस्कर। चौपायों को बांधने का स्थान उन्हें बोला जाता है थान। चार मुखों वाला उसे बोला जाता है चतुरानन, चार मुखों वाला चतुरानन। चिंता में डूबा हुआ चिंतित।
उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं, चुनाव में अपना मत देने की क्रिया, उसे बोला जाता है मतदान। जैसे चुनाव में अपना मत, अपना वोट देने की क्रिया, जिसे मतदान बोला जाता है। छिपे बेस में रहना, छिपे बेस में रहने वाले व्यक्ति को छद्म वेश, यानी कि जो छिपे वेश में रहने वाले व्यक्ति को क्या बोला जाता है? छद्म वेश। उसके बाद है छात्रों के रहने का स्थान छात्रावास। छह महीने के समय से संबंधित उसे बोला जाता है छमाही, यानी कोई भी चीज जो हर छह महीने बाद होती है उसे बोला जाता है छमाही। छत में टांगने का शीशा, कमल, गिलास जिसमें मोमबत्तियां जलती हों, यानी छत पे कोई भी ऐसी चीज, ऐसा शीशा, ऐसा कमल, ऐसा गिलास जिस पर मोमबत्तियां जलती हैं उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है फानूस। ये कैसे भी आ सकता है एग्जाम में, छत पे टांगने वाले शीशों का कमल, शीशों का गिलास जिसमें मोमबत्तियां जलती हों, छत पे टांगने वाला ऐसा झूमर जिसमें मोमबत्तियां जलती हों उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है फानूस। उसके बाद नेक्स्ट है छोटे कद का आदमी, जिस आदमी का कद बहुत छोटा हो उसे क्या बोला जाता है? बौना। उसके बाद नेक्स्ट की बात करते हैं छह कोनों वाली आकृति, यानी ऐसी आकृति जिसके छह कॉर्नर हो उसे बोला जाता है षटकोण। उसके बाद है छह छह महीनों पर होने वाला षटमासिक, छह छह महीनों बाद जो भी कार्य होता है उसे बोला जाता है षटमासिक कार्य। तो उसी प्रकार से छह महीनों के बाद होने वाला, छह महीनों के अंतराल पर होने वाला षटमासिक। छूत से फैलने वाला रोग, यानी कि छूने से फैलने वाला रोग संक्रामक। उसके बाद है छह मुंहों वाला, ऐसी चीज जो जिसके छह मुंह हो, समुख या फिर षडानन, समुख या फिर षडानन। उसके बाद है जो कभी ना मरे, जो कभी ना मरे उसको क्या बोला जाता है? अमर। उसके बाद है जो पढ़ा लिखा ना हो, अपढ़ या फिर अनपढ़, जो पढ़ा लिखा ना हो अपढ़ या फिर अनपढ़। तो ये थे आपके अनेक शब्दों के लिए एक शब्द की कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास। इसी प्रकार से आपके लिए जो पेट का एग्जाम है या फिर कोई भी कंपटीशन एग्जाम है उन सभी के लिए टॉप सीरीज लाते रहेंगे। आपको ये क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। पेट के एग्जाम में हिंदी के जितने भी टॉपिक हैं आपको बहुत जल्दी कवर करा दिए जाएंगे और उन सभी को कवर कराने के बाद एक बार आपकी मैराथन क्लास ली जाएगी और उसके बाद सारे पीवाईक्यू कराए जाएंगे, टाइम टू टाइम आपको पीवाईक्यू करा दिए जाएंगे और उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट जितने भी मॉक टेस्ट हैं पेट के एग्जाम के लिए सारा कुछ आपको LOVELY ACADEMY पर करा दिया जाएगा। तो आपको ये अभी की क्लास कैसी लगी वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा ताकि आपको पेट के एग्जाम के लिए जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी की क्लासें आपको प्रोवाइड कराई जा सकें। तो आज के लिए फिलहाल इस क्लास में इतना ही, अभी के लिए thank you.